हेलो दोस्तों, मैं हूँ रिंकी और आप देख रहे हैं RinksChoice चैनल। आज मैं लेकर आई हूँ 10वीं पास लोगों के लिए व आईटीआई वालों के लिए अपरेंटिस की भर्ती और यह की जा रही है भर्ती है दोस्तों, पूरी 271 भर्तियां की जाएंगी। अगर आप 10वीं पास हैं या फिर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप अपरेंटिस की इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊँगी इस वीडियो में कि कैसे आपको करना है आवेदन, कैसे होगी ये भर्तियाँ, कहाँ पर निकल निकाली गई हैं भर्तियाँ, पूरी डिटेल में आपको पता चलेगा इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले मैं कहना चाहूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भारत में निकलने वाली हर Sarkari Naukri की जानकारी आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों दोस्तों अगर इस नौकरी के बारे में बात करें जिसमें ज़रूरत है आईटीआई व 10वीं पास लोगों की, तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड में की जा रही है अप्रेंटिस की ये भर्तियां। दोस्तों पूरी 271 भर्तियां हैं, हरिद्वार में निकाली गई हैं अप्रेंटिस की भर्तियां। इसमें आपको आवेदन करने के लिए मैं बताऊंगी आपको क्या करना है, कैसे करना है, लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं इस नौकरी के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों इस नौकरी के बारे में मैं बता दूं कि अप्रेंटिस की इस भर्ती में 10वीं पास व आईटीआई लोगों की आवश्यकता है, जिसमें आपको 271 भर्तियां की जाएंगी और इसमें ये भर्तियां निकाली गई हैं हरिद्वार में। दोस्तों हरिद्वार में की जाएंगी ये 271 भर्तियां। और मैं आपको बता दूं कि आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, आपने कहीं नौकरी नहीं की है, आपको कोई भी अनुभव या एक्सपीरियंस नहीं है, सिर्फ आप 10वीं पास है या आपने आईटीआई कर रखा है, तो आप इस अप्रेंटिस की भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगी इस वीडियो में कि अप्रेंटिस की भर, इस भर्ती में आपको कितना स्टिपेंड यानी कि कितना पैसा दिया जाएगा पूरी ट्रेनिंग के दौरान। और मैं आपको बताऊंगी आगे इस वीडियो में कैसे आपको ऑनलाइन इस आवेदन करना है इस भर्ती के लिए। दोस्तों देखते रहिए वीडियो। ऑनलाइन आवेदन से पहले मैं आपको बता दूं कि जो नौकरी करने का जो स्थान है, नौकरी के लिए जो पता दिया गया है वो है deputy general manager, room number 28, human resource department, chief administrative building, BHEL, B H E L BHEL, और लिखा हुआ है हीप, रानीपुर, हरिद्वार, उत्तराखंड 249403। ये है पता नौकरी का स्थान। दोस्तों नौकरी के लिए ये पता दिया गया है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपको ऑनलाइन आवेदन करना है इस नौकरी के लिए। तो मैं आपको बता दूं अप्रेंटिस की इस भर्ती के लिए आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो किस प्रकार आपको आवेदन करना है, मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी एक website link. उस website link को खोल खोलते ही, क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगी पूरी डिटेल निकल कर सामने कि इस अप्रेंटिस की भर्ती में किस प्रकार आवेदन किया जाएगा, ऑनलाइन क्या-क्या किया जाएगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या-क्या कौन सा फॉर्म है, कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है, कितना स्टिपेंड आपको मिलेगा हर एक के लिए, मैं सब कुछ आपको बता दूंगी पूरी डिटेल से। मैंने भी दोस्तों देखिए ये नौकरी के लिए जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगी, ये मैंने भी खोला। वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दिया है दोस्तों, उसे मैंने भी खोलकर देखा और मैंने जानने की कोशिश की कि किस तरह से निकलती है पूरी डिटेल। मैं आपको दिखा रही हूँ कि कैसे आएगी पूरी डिटेल, उसमें क्या-क्या लिखा होगा आप देख सकते हैं इस तरह से।
के द्वारा दिए गए website link को खोलेंगे जो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो उस website link को खोलने पर आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। देखिए लिखा हुआ है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, भारत सरकार का उपक्रम मानव संसाध संसाधन रानीपुर हरिद्वार। हरिद्वार में निकाली गई ये नौकरी। तो इस पेज को आप देखिए कि इसमें निकाला हुआ है किस किस के लिए कितनी भर्ती निकली गई है और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कि सब कुछ इसमें लिखा हुआ है इस, इस नौकरी के लिए। दोस्तों आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। देखिए फिटर के लिए नब्बे पोस्ट है इसमें, टर्नर के लिए चौबीस पोस्ट है, मशीनिस्ट के लिए अस्सी पोस्ट है, वेल्डर के लिए सत्ताईस पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए तीस, ड्राफ्टमैन के लिए तीन, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए एक, मोटर मैकेनिकल व्हीकल के लिए एक, फाउंड्री मैन के लिए नौ, पैटर्न मेकर के लिए दो, फोर्जर व हीट ट्रीटमेंट के लिए चार पोस्ट है इसमें। और न्यूनतम योग्यता सभी के लिए है अठारह वर्ष, यानी कि अगर आपकी उम्र है अठारह वर्ष से लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच तो आप इस नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन अगर आप किसी अन्य कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि S C S T O B C, तो उसको दिया जा रहा है उसमें रिलैक्सेशन, मतलब कि तीस वर्ष की आयु तक भर सकते हैं एस सी एस टी वाले। और इसके अलावा चालीस प्रतिशत या उससे अधिक की अगर आप कैटेगरी के कोई हैं जिनको शारीरिक अक्षमता है तो उसको वो भर सकते हैं, अपनी उम्र में उनको दी जाएगी दस प्रतिशत की छूट दोस्तों। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसमें हाई स्कूल उत्तीर्ण व एन सी वी टी द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से 2015, 2016 या 2017 में ITI होना ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपने ITI किया हुआ है तो आप इस नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन तथा इलेक्ट्रॉनिक्स वाले ट्रेड में ITI वाला होना ज़रूरी है। और बाकी के लिए आपको देखना होगा कि किसके लिए कितनी एलिजिबिलिटी क्या बनती है। और देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है दोस्तों कि जो आपका जो ट्रेनिंग दी जाएगी, ये एक मैं बता दूं आपको बेसिकली ये जो नौकरी है ये है आपकी भर्ती जो की जा रही है ये की जा रही है प्रशिक्षण के लिए। तो आपको जो प्रशिक्षण पहले दिया जाएगा तो उसमें मैं आपको बता दूं कि वो कानपुर द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार होगा प्रशिक्षण। और ITI का जिला सेवायोजन कार्यालय हरिद्वार में नामांकन होना अभी अभी अनिवार्य है, मतलब ITI किया होगा हरिद्वार से, वहाँ पर आपका नामांकन होना ज़रूरी है। और एक अप्रैल 2016 से पुराना आपका जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अपरेंटिस की जॉब है, ये अपरेंटिस के लिए भर्तियाँ की जा रही है दोस्तों, जिसमें आपको ट्रेनिंग दी जाती है। और वे अभ्यर्थी जिन्होंने ITI व्यक्तिगत अभ्यर्थी के रूप में किया है वे उपयुक्त प्रशिक्षण हेतु आवेदन करने के पात्र नहीं है। जिन्होंने व्यक्तिगत अभ्यर्थी के रूप में किया है, एज अ प्राइवेट कैंडिडेट के रूप में ITI किया है तो आप नहीं कर सकते दोस्तों, प्राइवेट वाले ITI वाले नहीं कर सकते, बाकी रेगुलर वालों को इसमें प्राथमिकता दी जा रही है, वही कर सकते हैं इसमें। और मैं आपको बता दूं कि वे अभ्यर्थी आवेदन के पात्र जो ITI उत्तीर्ण करने के उपरांत एक वर्ष या उससे अधिक किसी भी प्रकार के सरकारी या आधे सरकारी, अर्ध सरकारी या प्राइवेट या किसी प्रकार के रोजगार में संलग्न नहीं रहे हो, मतलब जिन्होंने रोजगार नहीं किया हो, ITI करने के उपरांत अभ्यर्थी ने अन्य किसी भी संस्थान से प्रशिक्षु अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत शिक्षुता प्रशिक्षण प्राप्त नहीं किया हो, या तो या ना तो कर रहा हो। ठीक है दोस्तों, स्टिपेंड इसमें क्या है आपको दिया जाएगा इसमें, मतलब कि ये जो ट्रेनिंग आपको दी जाएगी इसमें, तो इसमें आपको स्टिपेंड दिया जाएगा अस्सी प्रतिशत या नब्बे प्रतिशत दिया जाएगा वेतन का। जो आपको सैलरी मिलने वाली है उसका अस्सी प्रतिशत या वेतन का नब्बे प्रतिशत दिया जाएगा, और जो सेकेंड ईयर होगा उसमें दिया जाएगा नब्बे प्रतिशत। तो देखिए इसमें हेल्थ का प्रमाण पत्र भी लगेगा, माने कि आपको मेडिकल सर्टिफिकेट भी लगाना होगा। और जो सिलेक्शन होगा आपका दस से अधिक जो रिक्तियों वाले व्यवसाय हेतु अभ्यर्थी का चयन आईटीआई एवं हाई स्कूल में प्राप्त अंकों, मतलब कि जो आपके हाई स्कूल में जितने आपने अंक प्राप्त किए होंगे उसके आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा। इसके अलावा दोस्तों मैं बता दूं आपको कि पैटर्न मेकर तथा फोर्जर व हीट ट्रीटमेंट ट्रेड में योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलने की दशा में इन रिक्तियों को फिटर में, मतलब कि अगर पैटर्न मेकर के लिए नहीं मिलते, फोर्जर के लिए भी नहीं मिलते अभ्यर्थी, तो उसको फिटर में समायोजित कर दिया जाएगा। तो यानी कि फिटर की जो रिक्तियां हैं वो ज़्यादा बढ़ जाएंगी। दोस्तों मैं इसमें आपको एक फ़ोन नंबर दिखा रही हूँ जूम करके, इस फ़ोन पर आप कॉल करके कुछ भी पूछना चाहें पूछ सकते हैं, पूरी डिटेल आप जान सकते हैं इस फ़ोन पर कॉल करके। ये नंबर आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, इस पर कॉल करके अगर आपको कोई भी परेशानी है पूछिए। ये इनका इन्होंने दिया हुआ है नंबर, कि इस नंबर पर कॉल करके आप कुछ भी पूछ सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो आपको आवेदन करना है वो मैं बता दूं, ये देखिए आपको इसमें website link भी दिया हुआ है। ये website link मैं आपको वेबसाइट नीचे भी दे दूंगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों, इस पर आप क्लिक करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। ये जो मैंने फॉर्म निकाल कर आपको दिखा रही हूँ, पूरा डिटेल दिखा रही हूँ, इसका भी मैं आपको लिंक दे दूंगी, आप अच्छी तरह से खोल सकते हैं। और इसके अलावा ऑनलाइन आवेदन पत्र भरना है इसका, और इसकी जो डेट है वो स्टार्ट हो रही है चौदह फरवरी दो हज़ार अठारह से स्टार्ट हो चुकी है, शुरू हो चुकी है। और ऑनलाइन आवेदन भरने की जो आखिरी तारीख है दोस्तों, आखिरी तारीख है वो है तेईस फरवरी दो हज़ार अठारह। और जो बाकी आपको तेईस फरवरी दो हज़ार अठारह तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, लेकिन जो बाकी डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास ना हो तो इंतज़ाम मतलब कि उसका अरेंजमेंट करने के लिए आपको समय दिया गया है अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार अठारह तक आप बाकी दस्तावेज जमा करा सकते हैं। और जो इसमें इंटरव्यू लिया जाएगा, इंटरव्यू के आधार पर होगी इसकी मतलब कि नियुक्ति की जाएगी, इंटरव्यू के आधार पर अप्रेंटिस के लिए सिलेक्शन होगा। तो इंटरव्यू की जो सूचना की घोषणा होगी, मतलब जो सूचना दी जाएगी वो 19 मार्च 2018 को दी जाएगी। फिर इंटरव्यू लिया जाएगा दोस्तों 26 से 29 मार्च 2018 को। इसके अलावा जो सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन के जिनको सिलेक्ट किया जाएगा उसकी जो लिस्ट आएगी वो आएगी इंटरव्यू के बाद जो सिलेक्ट करे हुए लोगों की लिस्ट आएगी वो आएगी तीन अप्रैल 2018 को। और मैं आपको बता दूं ज्वाइन करने की जो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ज्वाइन करेंगे आप इस नौकरी के रूप में, अप्रेंटिस के रूप में इसको ज्वाइन करेंगे ट्रेनिंग के लिए, वो होगा तीन अप्रैल 2018 से आप ज्वाइन कर लेंगे। इसमें लिखा हुआ है साफ साफ दोस्तों, देखिए ये पूरा आप देख सकते हैं पूरा अच्छी तरह से। इस पेज को निकालिए, मैंने आपको website link दे दिया है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, website link खोलिए, ऑनलाइन अप्लाई कीजिए। अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई नहीं आता है तो आप किसी कैफ़े में जा सकते हैं जहां से आपको ऑनलाइन अप्लाई कर दिया जाएगा बहुत ही कम पैसे लेकर, और आपका काम हो जाएगा दोस्तों। नौकरी भी अप्रेंटिस की ये भर्ती बहुत ही बेहतर है दोस्तों, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए।
तो देखा आपने किस तरह से करना है आपको अपरेंटिस की भर्ती के लिए आवेदन। दोस्तों बहुत ही अच्छी ये भर्ती है, आवेदन कर दीजिए। अगर आपने 10वीं पास की है या फिर आपने ITI किया है, आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर इसके लिए आवेदन कीजिए। दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करने का पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है कि कैसे निकलेगा website link के द्वारा, आप ये खोल कर देख सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो फ़ोन नंबर दिए गए हैं आप उस पर कॉल करके पूरी भी आपको प्रॉब्लम हो पूछ सकते हैं। ये फ़ोन नंबर website link में ही आपको दिखाया है मैंने कि क्या फ़ोन नंबर है, फिर भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ये दे दूँगी फ़ोन नंबर ताकि आपको वहाँ से देखने में आसानी हो। website link पर आप क्लिक करके पूरी जानकारी अपने फ़ोन पर खुद ही देख सकते हैं। लिंक के द्वारा ये पेज डाउनलोड कीजिए और देखिए ये जानकारी किस प्रकार आपके सामने आ जाएगी निकल कर, आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। कोई भी अगर दुविधा होती है फिर भी तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपके पूरे आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगी। दोस्तों इसके अलावा अगर आपको कोई भी कुछ भी पूछना है, किसी अन्य स्टेट में आप हैं, नौकरी की जानकारी चाहते हैं, तो वो भी मैं आपको पूरी जानकारी देने की पूरी कोशिश करूंगी। आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का लिखा आ रहा है, रेड कलर का सब्सक्राइब, उसे दबाइए। साथ ही बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को ज़रूर दबाइए ताकि भारत में निकलने वाली हर एक Sarkari Naukri की जानकारी आपके पास आसानी से पहुंच जाए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.